हेलो एवरीवन वेलकम बैक माई यूटीव चैनल एड टूडेइड टॉपिक इस बैक्टिरियल डिसीज जिसमें से दो डिसीज है कॉलेरा एंड टिटेनस तो आज हम बाद बेसिक पॉइंट्स जानेंगे कॉलेरा के बारे में तो बात करते हैं कॉलेरा के पैथुजन के बार अरुबिक होता है नुरिविक मतलब जो विदाउट ऑक्सिजन के रैस्पिरिशन करें और इसका स्ट्रक्चर होता है कॉमा शेप बैक्टिरिया और इसका जैनेटिक मैटेरियल होता है टू सर्क्लर डीन डीन न ओके अरो सब्सक्रिश्थि ऑपिडियुजी होता है और जो हैकि इसका इंफक्शन स्प्रीड होता हुई डायर्क्ट भी हो सकता है ड्यरेक्ट यह कॉंटिक çek से और इसका ड्यॉरीशन ओता है टू आवाज फडे brand chuटिन की कुछ गंतों से लेके कुछ दिन तक और इसका सिम्टम्स क्या है डाइरिया, वोमिटिंग मिसल्स, क्रैम्स, एक्यूट डिहहाइडरेशन मतलब इसकी वज़े से इस डी सीज की वज़े से दिहहाइडरेशन प्रॉबम मोज़ाती है जिंक सप्लिमेंट दे सकते हैं, औरल रिहाइडिशन दिया जा सकता है ओके, एंड डिस्कवरी किसने की थी? सबसे पहले विब्रियो कॉलेरा को आइसोलेट किया था फिलिपो पैकिनी ने इन 1854 में रॉबर्ट कोच इन 1884 डिस्कवर्ड दा केस अफ कॉलेरा फिलिक्स आर्किमेडी पाउचिट इन 1849 विब्रियो कॉलेरा मतलब इसको सबसे पहले किसने डिस्क्राइब किया था विब्रियो कॉलेरा को? फिलिक्स आर्किमेडी पाउचिट और इसका जो कारण है इसको किसने डिस्कवर किया था? रॉबर्ट कोचने इन 1884 में, और बैक्टिरियल डिसीज की हम सेकंड डिसीज लेते हैं, बैक्टिरियल की डिसीज की माने जिए गर और बैक्टिरियल डिसीज तो उसमें से क्या हूता यह मतलब ब्रेकिंद ने के एंटर कर जाते हैं तो जिसकी वज़े से यह infection हो जाता है duration क्या है 3-21 days और month एक माईना भी हो सकता है या 3-2 दिन भी हो सकता है symptoms क्या है painful muscles, headache, jaw and neck, contraction अगर jaw and neck में contraction होने लगे तो उसको बोलते हैं locked jaw, high BP, fever, sweating, trouble, swelling तो यह होगे इसके symptoms अब आता है पॉरफाइलेक्सिस याने की रोगथाम इसके रोगथाम के लिए DPT vaccine बनाई गई है जिससे इसको रोका जा सकता है इसकी therapy क्या है, मतलब treatment penicillin, TIG, TIG क्या होता है titanus immunoglobulin जो toxin को neutralize कर देता है तो उसको बोलते हैं TIG और penicillin antibiotic होती है जिसको Alexander Fleming ने discover किया था तो यह होगे इसका treatment titanus is a neurological disease titanus क्या होती titanus एक neurological disease होती है यानिकि हमारे neurons जो होते हैं उनको affect करता है so friends यह तो था cholera and titanus disease जो bacteria के through होती है so if you like this video please share, like and comment and subscribe this channel